congress पर संकट ही संकट। पार्टी में जहां इस्तीफों की झड़ी, वहीं Karnataka में मुश्किल में सरकार। क्या बचेगी congress या फिर rahul gandhi बिन सब होगा सूना। इस्तीफे देकर किसे खुश करना चाहते हैं ये नेता? आखिर पार्टी क्यों छोड़ रहे हैं विधायक? जी हां, पिछले चौबीस घंटे के दौरान congress के लिए दो बुरी खबर आई है, तो वहीं bjp के लिए दो अच्छी खबर आई है। पहले बात करते हैं congress के लिए सेटबैक वाली खबरों की। rahul gandhi के इस्तीफे के बाद congress में इस्तीफों की झड़ी सी लगी हुई है। अभी तक किसी के काम ना करने पर इस्तीफा मांगा जाता था, लेकिन congress में पार्टी नेता इसलिए इस्तीफा दे रहे हैं क्योंकि rahul gandhi ने इस्तीफा दिया है। लेकिन क्या rahul gandhi के इस्तीफे के बाद इन नेताओं का जमीर जागा है या फिर उस बयान के बाद जागा जिसमें राहुल ने कहा था कि हार की जिम्मेदारी किसी भी नेता ने नहीं ली तो मैं ही जिम्मेदार था। वैसे congress के दिग्गज नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया के इस्तीफे के बाद मुंबई congress के अध्यक्ष milind deowra ने भी अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। सिंधिया को लोकसभा चुनाव में पश्चिमी उत्तर प्रदेश की जिम्मेदारी मिली थी, हालांकि वहां congress एक भी सीट नहीं जीत पाई। तो वहीं milind deowra ने मुंबई साउथ से लोकसभा चुनाव लड़ा था, जहां शिवसेना उम्मीदवार अरविंद सावंत के सामने उन्हें हार का मुंह देखना पड़ा था। हालांकि इन दोनों नेताओं ने अपनी हार पर इस्तीफा नहीं दिया, बल्कि इन लोगों ने rahul gandhi को मनाने के लिए इस्तीफा सौंपा है। दूसरी बुरी खबर Karnataka से है। Karnataka में congress की सहयोगी जे डी एस आजकल संकट में है। इस राज्य में पिछले पांच महीने से सत्ता का नाटक चल रहा है। congress जनता दल गठबंधन से बगावत कर इस्तीफा देने वाले तेरह विधायक अपने फैसले पर अड़े हुए हैं। हालांकि उन्हें मनाने की कोशिशें लगातार जारी है। अब बात करते हैं bjp की। bjp को जहां Karnataka में सरकार बनाने के संकेत मिलने लगे हैं, वहीं मशहूर डांसर Sapna Choudhary के bjp में शामिल होते ही पार्टी कार्यकर्ताओं का दिल बाग बाग हो गया है। सपना bjp के लिए बड़ा चेहरा हो सकती है। बस देखना यही है कि पार्टी इन्हें क्या जिम्मेदारी सौंपती है। Bureau report, Navodaya Times.